Hello everyone, welcome welcome to this important session. तो जैसे आपने देखा बच्चों, पिछले दो दिनों से लगातार मैं आपको कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट गाइडेंस दे रहा हूं, सिर्फ इसके चलते कि अब मुझे पता है कि ये एक क्रूशियल टाइम है आप लोगों के लिए। और मेरा जो सबसे बड़ी चिंता का विषय है, आपका भी यही होगा, बट मेरा जो सबसे बड़ा चिंता का विषय है वो है CBT 1, क्योंकि हमें इतना कॉन्फिडेंस अपने आप पे भी है और आप लोगों पे भी है और आपको हम पे अपने आप पे भी होगा। वो क्या है कि CBT 2 तो कहीं ना कहीं हम लोग दिन रात करके कर लेंगे, because वो हमारा अपना टेन्योर, हमारी स्ट्रेंथ है, हमारा कोर है। लेकिन प्रॉब्लम वो है कि अगर CBT 1 में कुछ गड़बड़ हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी बहुत बड़ी। और मैं चाहता हूं कि हमारे मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चे जितने बैठने वाले हैं कम से कम सब CBT 2 दें, ताकि तब हम 24/7 तैयारी कर सके उस एक महीने में जी जान लगा के। एक महीना हो, 20 दिन हो, 15 दिन हो, कोई दिक्कत नहीं है, हम उसको सब यूटिलाइज कर लेंगे बच्चों। मिनिमम 15 डेज भी मान के चल रहा हूं मैं, मिनिमम 20 डेज भी, मैक्सिमम 1 मंथ भी, वो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत है अभी यहाँ पे। तो इसलिए मैं बार बार आपको ये रोज का रोज सूचित कर रहा हूं कि CBT 1 कितना इंपॉर्टेंट और कैसे निकालना है। तो इसमें जो भी हेल्प हो सकती है वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप बिल्कुल परफेक्ट चल रहे हैं, कोई दिक्कत ऐसी नहीं है, तो प्लीज़ इस तरह के वीडियो पे टाइम वेस्ट मत करिएगा, ये भी मैं कहूँगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि चलो 5 मिनट सुन के, क्योंकि बड़े वीडियो ये होते नहीं है, 5 मिनट सुन के अगर कुछ भी आपको पॉजिटिव पॉइंट मिल सकता है तो बिल्कुल देखिए। तो यहाँ पे आज मैं डिस्कस कर रहा हूँ वापस बच्चों एक टाइमलाइन। टाइमलाइन आपको पता है कि आज हमारी तारीख है 26 अक्टूबर और इधर हमारे पास टारगेट है 13 दिसंबर। अब अगर मैं साफ साफ यहाँ पे देखूँ बच्चों तो 4 डेज बचे हैं अक्टूबर खत्म होने में, उसी में फेस्टिवल भी है, बहुत हेक्टिक है। और इधर अगर देखें तो लास्ट का 1 वीक हटा दो, लास्ट 1 वीक हटा दो, 7 डेज यहाँ से माइनस कर दो, तो बचे हमारे पास मात्र छः पाँच छः दिन। तो कुल मिला के इन दोनों के बीच में जो एक सॉलिड पार्ट है वो है सिर्फ नवंबर बच्चों, नवंबर। इसको जिसने वेस्ट कर लिया वो समझ लीजिए कहीं का नहीं रहा, और इसको जिसने यूटिलाइज कर लिया बच्चों तो समझ लीजिए कि उसका बेड़ा पार हो गया। आपकी नज़र इस नवंबर के महीने में बहुत पेनी होनी चाहिए। इससे 4 दिन इधर और 4 दिन इधर और मान लो आप, तो नवंबर is your 30 days आपके पास हैं कुल मिला के यहाँ पे, ठीक है। इसके 4 दिन छोड़ दो, अभी इसके 4 दिन छोड़ दो, छोड़ दो से मेरा मतलब है कि उसको एक्स्ट्रा डेज में भी रख लो। तो प्लानिंग अपनी 30 दिन की रखोगे, आज से वो 30 दिन, जरूरी नहीं है कि नवंबर की पहली तारीख से पता चला तुम रिलैक्स हो गए कि नवंबर 1 से पढ़ेंगे भाई। मेरा कहने का मतलब है कि 30 डेज के ज़्यादा चीज़ें मत सोचो कि 30 दिन से ऊपर चीज़ें होंगी तो मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा। आप सिर्फ 30 दिन की प्लानिंग अपनी रखिए, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास वेटेज जो है बच्चों वो मैथ्स है, रीजनिंग है। तो याद रखिए अपने टाइम को वेटेज के हिसाब से ही यूटिलाइज करिए। अगर आप वेटेज के हिसाब से टाइम को यूटिलाइज नहीं करेंगे तो वैसे भी हम बहुत बड़ी गड़बड़ कर देंगे, ठीक है ना। तो you know that कि मैथ्स और रीजनिंग में मेरे को सबसे ज़्यादा मैक्सिमम टाइम देना है। और यहाँ रखिए, यहाँ मैक्सिमम टाइम कभी भी ट्रिक्स पे नहीं जाता, ये याद रखिए बच्चों। मैथ्स रीजनिंग की अगर आप बैठ के ओरली पढ़ रहे हैं ना मैथ्स रीजनिंग, इसका कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। यहाँ आपको अपनी हंड्रेड परसेंट, मतलब नाइन्टी परसेंट भी नहीं कहूंगा, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस रखिए, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस, हर तरह का प्रॉब्लम लगाइए। मैथ्स के लेक्चर को पढ़ पढ़ के कुछ नहीं होगा, मैथ्स के टीचर के साथ अगर बैठ रहे हैं आप प्रॉब्लम लगाइए नाइन हंड्रेड परसेंट। बच्चों मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि नाइन्टी परसेंट प्रॉब्लम लगाइए, टेन परसेंट ट्रिक्स समझिए, नहीं, आप प्रॉब्लम ही लगाइए। ट्रिक्स भी आपको लगानी तभी तरीके से आएगी जब आप प्रॉब्लम में यूज करोगे। यहां आपको हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस चाहिए, समझ रहे हैं, हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस। और यहां पे समझ लीजिए, यहां पे आपको चाहिए नाइन्टी परसेंट रिवीजन, यहां पे आपको चाहिए नाइन्टी परसेंट रिवीजन प्लस टेन परसेंट आपकी प्रैक्टिस। यहां क्वेश्चन ज्यादा प्रैक्टिस करने से कुछ नहीं होने वाला, यहां रिवीजन करने से होगा कि आपने साइंस में हर टॉपिक पढ़े हैं नहीं पढ़े हैं वाले। अब चाहे रिवीजन को आप एमसीक्यू के थ्रू करो, रिवीजन को आप अपने नोट्स के थ्रू करो, लेकिन याद रखिए, समझ रहे ना, रीजनिंग में प्रैक्टिस ही सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैथ्स में प्रैक्टिस ही का इंपॉर्टेंस है। आप ट्रिक व्रिक तो पांच मिनट में समझ जाते हैं, आपको सारा फोकस अपना प्रैक्टिस पे रखना है, इधर आपको सारा फोकस अपना रिवीजन पे रखना है, समझ रहे ना। और जीएस को तो मैं कहूंगा कि वेटेज बहुत कम है तो इतना ज़्यादा टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, आप रिवीजन करो, प्रैक्टिस करो, बस टच में रहो। तो यहाँ मैं कहूँगा सिर्फ और सिर्फ रिवीजन, ओनली रिवीजन, हंड्रेड परसेंट रिवीजन। चाहे वो जो भी टॉपिक्स आपके हैं उस तरह के टॉपिक पे आप रिवीजन रखो, क्योंकि जो भी वेटेज है वो है तो सही, क्वेश्चन तो एक एक भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, पर याद रखिए मिस्टेक अवॉइड करनी है। अच्छी बात यह है कि मैथ्स रीजनिंग में जनरली से मिस्टेक होती नहीं है, आंसर आता है तो ही आप जो है वो चीज़ें कर पाते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपको प्रैक्टिस अच्छी रखनी है, क्योंकि यहाँ आपका फ्लो जो है वो स्पीड, यहाँ पे स्पीड एंड एक्यूरेसी का मामला बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। स्पीड एंड एक्यूरेसी को कंटिन्यूअस इंप्रूव करता जाना है कि आप जल्दी भी कर रहे हो और करेक्ट भी निकाल रहे हो, ये आपको कंटिन्यूअस प्रैक्टिस में रखना है बच्चों। अगर आप मान लीजिए आप पूरा सीबीटी वन की तैयारी दिन भर में छः घंटे या आठ घंटे भी पढ़ते हैं, तो आठ घंटे में से आपके तीन घंटे सिर्फ मैथ्स रीजनिंग में जाना चाहिए।
दो घंटा साइंस में जाना चाहिए, एक घंटा जीएस में, समझ रहे ना। बहुत आसान है बच्चों, थ्री टू वन का रेशियो भी लेके चलोगे तो भी आपका बहुत आसान से छः घंटे की अच्छी खासी प्रिपरेशन हो सकती है। बाकी दो घंटा अपना टेक्निकल मेंटेन रखो। तो अगर इफेक्टिवली पढ़ रहे हो तो छः घंटे नॉन टेक्निकल और दो घंटे टेक्निकल, आठ घंटे की प्रिपरेशन, अच्छी खासी प्रिपरेशन। और सोचिए चौबीस में से आठ घंटे, सोलह घंटे अभी बचे हैं आपके, उस सोलह घंटे में से आप आठ घंटे आराम से सो भी सकते हो और बाकी के बच्चे आठ घंटे अपनी क्रिएटिव चीज़ों पे काम भी कर सकते हो। क्रिएटिव मतलब अपने पेपर के लिए ही इंप्रूव करने की। और जो जॉब कर रहे हैं वो यही है, समझ लीजिए बारह घंटे की जॉब हो गई, आठ घंटे का सोना हो गया, या छः घंटे का सोना कर लो, या फिर भी मैं कहूँगा आठ घंटे का सो, बीस घंटे। अब बचा चार घंटे, उसी को अपनी प्रिपरेशन को चार घंटे में लाना है। इन सब चीज़ों को हाफ कर देना है। जो मैं तीन घंटे कह रहा हूँ उसे डेढ़ घंटे कर देना है, जो दो घंटे कह रहा हूँ उसे एक घंटे कर देना है, समझ रहे ना। और जो एक घंटा कह रहा हूँ उसे आधा घंटा कर देना है, तो अपने आप ही सही हो जाएगा, समझ रहे ना। जो जॉब पे नहीं है वो आराम से एट घंटा डेडिकेटेड एट आवर्स दे सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आवर्स पे कुछ नहीं होता बच्चों कि आप सोचो कि मैं आठ नहीं सर आप आठ बोल रहे हो, मैं तो बारह घंटे दे रहा हूँ, उससे फर्क नहीं पड़ता। इफेक्टिवली आठ घंटा ही इंपॉर्टेंट होता है। हो सकता है आप बारह घंटे दे रहे हो, लेकिन पढ़ने, बैठना, उठना, पानी लाना, ये लाना, ये सब मिला के आप इफेक्टिवली फिर भी आठ ही घंटे पढ़वा रहे हो, ठीक है ना। तो effective eight hours is more than enough, effective eight hours is more than enough. ये आपके इफेक्टिव एट आवर्स हैं, सिर्फ बैठने से मतलब नहीं पड़ेगा, इफेक्टिव एट आवर्स। तो इफेक्टिव एट आवर्स अगर आप दे रहे हैं तो आपको इसी तरह से देना है बच्चों कि अपना three hour is to two hour is to one hour. ये कब है? विदाउट जॉब, जब आप पूरी तरह से डेडिकेटेड सिर्फ प्रिपरेशन कर रहे हो। और अगर आप विद जॉब हैं बच्चों, तो विद जॉब मैंने बताया बहुत सिंपल है, इसी सब चीज़ों को हाफ कर दीजिए। ये 1.5 आवर हो जाएगा आपका, ये वन आवर हो जाएगा आपका, ये हाफ आवर हो जाएगा आपका 0.5 आवर, ठीक है ना। ये इस तरह हो जाएगा। तो आपका वर्क जॉब विद जॉब के साथ जो है वो टाइमलाइन ये हो जाती है। अगर इसको आप डेडिकेटली भी फॉलो कर रहे हैं that is more than enough. लेकिन बात यह है कि इसको डेडिकेटली कर रहे हो आप, ठीक है ना, समझ रहे हैं। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा फोकस करना सीखिए। ये मैं बता रहा हूँ सेल्फ प्रिपरेशन के तौर पे आप कैसे कर रहे हैं। अगर आप इनके साथ क्लासेस अटेंड कर रहे हैं तो उन क्लासेस के टाइमिंग को इस तरह ही बांटना है कि वो आपका प्रैक्टिस टाइम ही है, क्योंकि क्लास में आप प्रैक्टिस ही कर रहे होंगे, है ना, तो प्रैक्टिस टाइम रखिए उसको। अगर आपको लग रहा है कि लाइव में मैं नहीं कर पा रहा हूँ टाइमिंग, तो फिर रिकॉर्डिंग में करिए अगर टाइमिंग नहीं मैच कर रहे। देखो लाइव रिकॉर्डिंग ये मैटर नहीं है, मैटर क्या है कि आपका इंटरेक्शन और जो कंसिस्टेंसी है वो रेगुलर बनी रहे। लाइव का बेनिफिट सिर्फ यही होता है कि अगर आप कंसिस्टेंट रहते हैं तो आपको टीचर से एक बात करने का ऑप्शन रहता है, तो आपकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन हो पाती है, ठीक है ना। बस ये मेन बात है। बट मैंने कहा बच्चों वही मेन बात कि अभी प्रेफरेंसेस जो हैं वो यही हैं कि आपको इस तीस दिनों में अपनी स्पीड एंड एक्यूरेसी पे काम करना है। हर टॉपिक को कवर करिए, उसकी स्पीड और एक्यूरेसी को बेहतर से बेहतर करते जाइए डेली डेली। इसमें मतलब इसमें ज़्यादा फोकस रखिएगा टाइमलाइन पे कि आप इतने टाइम पे क्वेश्चन टाइम, यहाँ पे timeline is very important.
Timeline is very important. आप टाइम पे फोकस रखिए कि टाइम पे कर पा रहे हैं, इस पे मत रखिए कि मेरे से क्वेश्चन हो पा रहा है, हो पा रहा है, हो पता चला आप हो सकता है पाँच पाँच मिनट लगा के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और आप खुश हो रहे हैं कि मुझसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, कोई फायदा नहीं है पांच मिनट लगा के, समझ रहे ना। आपको हमेशा फोकस रखना है कि कोई भी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते हो, चाहे सिंगल क्वेश्चन भी कर रहे हो, पहले क्वेश्चन को देखने से पहले टाइम सेट कर लो कि यार इस क्वेश्चन को मैं एक मिनट में करूंगा, एक मिनट में हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो फिर मैं सॉल्यूशन देख के करूंगा, समझ रहे ना। ऐसा नहीं कि लगे हैं लगे हैं लगे हैं, सोच रहे हैं पंद्रह मिनट हो गए, अब आपको लगा अरे वाह मैंने कर दिया, कोई फायदा नहीं है बच्चों, समझ रहे ना। तो इस चीज को समझना होगा कि आपकी टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ही आप अपनी मैथ्स रीजनिंग की प्रैक्टिस कर रहे हो, क्योंकि बाकियों में टाइमलाइन इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकियों में आना और ना आना इंपॉर्टेंट होता है। यहां आपको नहीं पता होता, जब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा तब तक पता नहीं चलेगा आपको कि आपको आता है कि नहीं आता है। लेकिन यहां ऐसा है कि क्वेश्चन पढ़ते ही आपको पता चलता है कि आता है या नहीं आता है। तो यह टाइमलाइन मैटर नहीं है, आता होगा तो सेकंडों में सॉल्व हो जाएगा, नहीं आता होगा तो फिर बैठे रहोगे एक घंटा भी तब भी सॉल्व नहीं होगा, समझ रहे ना। तो that is timeline is not important for this. यहां आपको सिर्फ और सिर्फ कंटेंट इंपॉर्टेंट है, यहां content coverage is more important, content coverage is more important here, दोनों के केस में, इसमें भी और इसमें भी। क्लियर बच्चों? तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मेरी ध्यान समझिएगा, इन चीजों पे मैं इसलिए ही जोर दे रहा हूं क्योंकि यही चीजें अगर कहीं ना कहीं मिस हो गई या ये तरीका मिस हो गया तो सीबीटी वन गया हाथ से। और मेरी सारी चिंता का विषय यही है कि तुम्हारा सीबीटी वन निकले। मैं चाहता हूं कि सीबीटी वन का जब रिजल्ट आए तो हमारे पास हमारे अपने खुद के हजारों बच्चे हों सामने जिनको मैं सीबीटी टू करवाऊं दिन रात करके, कैसे भी करके। क्लियर है? और उसके लिए बच्चों मैं अपने पूरे अस्त्र शस्त्र तैयार कर रहा हूं, आप निश्चिंत रहें। नवंबर मेरे लिए भी पूरी तरह से, मैं आपको भले ही गया दिखूंगा, आप नॉन टेक के टीचर के साथ दिन रात एक करके सीबीटी वन निकाल के दो। सीबीटी टू में मैं आपको अपनी पूरी टेक्निकल टीम के साथ, जबरदस्त क्वेश्चंस के साथ, रिवीजन के साथ और तैयारी करके रखूंगा पंद्रह दिन की मात्र। ये मत सोचिएगा कि सर आएंगे आराम से कराएं, पंद्रह दिन की तैयारी करके रखूंगा कि फिफ्टीन डेज की तुम्हारी ऐसी इफेक्टिव तैयारी कराऊं ताकि मिनिमम डेज भी हमारे पास हो, तब भी हम सीबीटी टू को क्रैक कर लें। और डेफिनेटली क्रैक करेंगे बच्चों, ये हमारी गारंटी तो नहीं कह सकता वर्ड यूज, लेकिन हमारा पूरा विश्वास है। पर उसके लिए कसम खा लो सीबीटी वन निकाल के दोगे। क्लियर है बच्चों? तो अगर इस चीज पे आपका ध्यान नहीं गया है थोड़ा ध्यान दीजिए और फोकस करिए। मिलते हैं अगली गाइडेंस के साथ। Thank you very much.